Good morning students. Today's topic is Character Building, Values and Ethics, which is from the third unit of your subject Nai Talim Skill Based Education. नई तालीम कौशल आधारित अधिगम इस सब्जेक्ट के थर्ड यूनिट का टॉपिक है चरित्र निर्माण, मूल्य और नैतिकता। आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम मूल्य के बारे में पढ़ रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे टॉपिक का नाम है character building, values and ethics, तो हमको सबसे पहले Character Building के बारे में पढ़ना चाहिए, लेकिन हम Values के बारे में पढ़ रहे हैं। तो हम Values के बारे में इसलिए पहले पढ़ रहे हैं कि Values और Ethics मिल के एक व्यक्ति का कैरेक्टर या चरित्र का निर्माण करते हैं। मतलब मूल्य और नैतिकता, इन दोनों के समावेश से, इन दोनों के, के मिलने से एक व्यक्ति के चरित्र का निर्माण होता है। तो हम पहले मूल्य समझेंगे, नैतिकता समझेंगे और उसके बाद उसका इफ़ेक्ट हम Character Building में देखेंगे कि कैसा होता है, चरित्र निर्माण में इनकी क्या आवश्यकता होती है वो देखेंगे। तो सबसे पहले Values। Values are basic and fundamental beliefs that guide or motivate attitude or actions. आपका रवैया कैसे है, आप कैसे कार्य करते हैं, इसके बारे में जो आपकी सोच है वो आपका मूल्य बताता है। आपकी Values बताती हैं कि आपका एटीट्यूड कैसा रहेगा, आप किस चीज़ पे भरोसा करते हैं, आपके एक्शंस कैसे रहेंगे, ये सब आपकी Values बताती हैं। They help us to determine what is important to us. आपके Values डिसाइड करते हैं कि आप अपने लाइफ में किस चीज़ को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, किस चीज़ को ज़्यादा महत्व देते हैं। Values describe the personal qualities we choose to embody to guide our actions. ये हमारी पर्सनल क्वालिटीज़ को चूज़ करने में हमारी मदद करता है। हमको कैसे हमारे जो व्यक्तिगत गुण हैं वो कैसे होंगे, ये हमारे Values बताते हैं। The sort of person we want to be, the manner in which we treat ourselves and others. हम कैसा, कैसा व्यक्-, कैसे व्यक्ति बनना चाहते हैं, हम दूसरों के साथ कैसे बिहेव करते हैं, कैसा व्यवहार करते हैं और हमारे साथ दूसरे कैसा व्यवहार करें, ये सब चीज़ Values निर्धारित करते हैं, आपके मूल्य निर्धारित करते हैं। And our interaction with the world around us. और हमारे चारों तरफ जो लोग हैं उनसे, उनके साथ भी हमारे कैसे संबंध हैं, ये हमारे Values, हमारे मूल्य बताते हैं।
They provide the general guidelines for conduct. हम कैसा व्यवहार करेंगे, हमारा आचरण कैसा होगा, ये हमारे मूल्य बताते हैं। ये हमको अपने मूल्यों से पता लगता है। The values decide the conduct. Value is a narrow, in a narrow sense is that which is good, desirable and worthwhile. मतलब जो भी अच्छी चीज़ें हैं, जो जिसको हमको बहुत इच्छा होती है कि ऐसी हमारे पास ऐसी चीज़ें होनी चाहिए, ऐसे गुण होने चाहिए, वो बहुत वर्थ होती हैं वो चीज़, वो सारी चीज़ें Values कहलाती हैं, मूल्य कहलाती हैं। Values are the motive behind purposeful action. आप कुछ भी कार्य करते हैं तो आपका उद्देश्य क्या है, आपने उद्देश्य कौन से डिसाइड करके रखे हैं, वो आपके मूल्य के आधारित पर, आप किस वैल्यू के इंसान हैं, वैसे उद्देश्य आप अपने कार्य के पहले निर्धारित करते हैं। They are the end to which we act and come in many forms. आप जैसा कार्य करते हैं उसका जो रिजल्ट होता है वो आपके Values डिसाइड करते हैं। सोर्सेज ऑफ Values मतलब मूल्य के स्रोत, कहाँ कहाँ से आपको मूल्य, आपके Values डिसाइड करने के स्रोत मिलते हैं। पहला है फैमिली, फिर friends, religion, school, books, media, internet, culture और employers, time period in which you were raised etcetera. यानी कि फैमिली, आप किस परिवार से हैं, फ्रेंड्स, आपके दोस्त कैसे हैं, आप किस रिलीजन को बिलीव करते हैं, आप किस स्कूल या कॉलेज या किस इंस्टीट्यूशन से हैं, किस टाइप की बुक्स पढ़ते हैं, मीडिया और या इंटरनेट का कैसा यूज़ करते हैं आप, आपका कल्चर क्या है, आपके संस्कार क्या हैं, और एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉयर्स यानी जहां आप काम करते हैं आपके साथी वहाँ पे कैसे हैं, चाहे वो आपके सुपीरियर्स हों, जूनियर्स हों, आपके कलीग्स हों, तो आपकी कंपनी, आपका ऑर्गेनाइजेशन, आपका इंस्टीट्यूशन जहाँ आप काम करते हैं वहाँ क्या एटमॉस्फेयर है। फिर time period in which you are raised, माने जिस स्थिति में आपका पालन पोषण हुआ है, जिस सर्कमस्टांसेस में आप पले बड़े हैं, ये सारी चीज़ें मिलके आपका मूल्य निर्धारित करते हैं। फॉर्मेशन ऑफ Values, बनते कैसे हैं मूल्य? We start forming values in our childhood. हम बचपन से ही अपने Values का निर्माण करते हैं। First we learn to appreciate things that fulfil our basic needs, but we value specially those people that provide them to us.
मतलब हम बहुत बचपन से ही अपने मूल्य निर्धारित करते हैं या हमें मूल्य डेवलप होना चालू कर ले, हो जाते हैं। पहले हम चीज़ों को अप्रिशिएट करते हैं कि फिर वही चीज़ें हमको जब दूसरों से प्राप्त होती है तो वो हमारा मूल्य बन जाते हैं। Their behaviour towards us becomes the main reference of what is valuable. मतलब अ, हमारे साथ दूसरे कैसा व्यवहार कर रहे हैं उससे हमको पता चलता है कि हमारे मूल्य क्या हैं या हमने कैसे मूल्य अपने लिए डिसाइड करके रखे हैं। The consistency and coherence of our parents behaviour is what strengthens our formation. The consistency and coherence of our parents' behavior is what strengthens our formation. मतलब हमारे परिवार की जो स्थिरता है, हमारे माता-पिता का जो साथ है, वो बताता है कि हमारी Values कैसे होंगी और वो उस मूल्यों को और मजबूत करने में मदद करता है। Values are often confused with habits and many parents hope that school will form the values that were not instilled at home. मतलब हम Values को अपनी आदतों के साथ कंफ्यूज करते हैं। हम समझते हैं कि जो हमारी अच्छी आदतें हैं वो हमारी Values हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और जो पेरेंट्स हैं वो यूजुअली सोचते हैं कि सारी अच्छी Values की जानकारी या उनका डेवलपमेंट बच्चे में स्कूल के थ्रू होगा। जिस शाला में वो पढ़ते हैं वहीं से उनको, उनके बच्चों को सारे अच्छे मूल्यों की प्राप्ति होगी या जानकारी मिलेगी, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जो हमारे घर का वातावरण होता है, जो हमारे, अ, घर में जैसा हमको जिन सर्कमस्टांसेस में हमारी अपब्रिंगिंग होती है, उसके अकॉर्डिंग हमारे मूल्य का निर्माण होता है। Formation of those who play a leadership role in our lives are most important, powerful at conveying to us their values. जिसको भी हम, अ, फॉलो करते हैं अपनी लाइफ में, उनके Values हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। They are our parents, elder siblings, grandparents, relatives, teachers, peers we admire, professor, bosses. मतलब वो हमारे पेरेंट्स भी हो सकते हैं, हमारे बड़े भाई बहन हो सकते हैं, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स, रिलेटिव्स, टीचर्स, हमारे साथी जिनके साथ हम, अ, हमारे फ्रेंड्स जिनके साथ हम दिन भर रहते हैं, या हमारे प्रोफेसर्स, हमारे जो सुपीरियर्स हैं, कोई भी ऐसा जिसको हम फॉलो करते हैं, अपना मेंटोर मानते हैं, तो हम उन्हीं को फॉलो करते हैं जिनकी Values हमको पसंद में आती हैं और हम चाहते हैं कि वो Values हमारे में भी आ जाए। तो हम उन्हीं लोगों को फॉलो करते हैं जिनकी Values हमको पसंद आती है और जो Values हम चाहते हैं कि हमारी पर्सनालिटी में भी दिखाई दे दूसरों को। However, to convey something we must first possess, possess it. <clears throat> Values are only conveyed through the example of our daily attitude and behavior. मतलब जैसा हम दूसरों से Values देखना चाहते हैं, पहले हमको वो Values अपने में डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा कि हम जो रोज़मर्रा का जो हमारा एटीट्यूड है, जो व्यवहार है, जो हम दूसरों के साथ जैसा हमारा रवैया है, वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है ये बताने के लिए हमारी Values कैसी हैं। आप किस तरीके से बात करते हैं लोगों से, कैसे उनको ट्रीट करते हैं, चाहे वो आपके सुपीरियर हों, जूनियर हों, साथ वाले कलीग्स हों, कोई भी हों, आपके फ्रेंड्स हों, आपसे छोटे हों, आपसे बड़े हैं, कोई भी है, आप किस तरीके से उनके साथ बिहेव करते हैं, आपका मैनरिज्म कैसा है, वो बताता है कि आपकी Values क्या है। They can seldom be formed by explaining them or through a list of what is considered correct or incorrect. Memorizing their theoretical meaning does not guarantee their implementation. मतलब अगर मैं आपको एक लिस्ट ऑफ Values बता दूँ कि आप में ये ये Values होनी चाहिए तो आप एक बहुत अच्छे इंसान माने जाएँगे और आप उन लिस्ट को फॉलो करेंगे तो आप अच्छे बन जाएँगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आप उन Values को रट के या उनको याद करके अपनी पर्सनालिटी में इनबिल्ट नहीं कर सकते हैं। You have to work for it. अब Values की क्या विशेषताएँ हैं, मूल्यों की क्या विशेषता है, importance of Values. <clears throat> Value lay the foundation for the understanding of attitudes and motivation because they influence our perceptions. Perception यानी आपकी सोच, किसी भी सर्कमस्टांसेस में आप कैसा सोच रखते हैं, कैसी सोच है आपकी, ये बताती है कि आपका एटीट्यूड कैसा है, आप कैसे चीज़ों को समझते हैं और आ, कैसे बिहेव करते हैं, वो चीज़ आपको कैसे प्रभावित करती हैं। ये सारी चीज़ें आपके मूल्य निर्धारित करते हैं। अगर आपके मूल्य अच्छे हैं तो आपकी सोच अच्छी होती है, आप चीज़ों को बहुत पॉजिटिव ढंग से समझते हैं, आपका एटीट्यूड अलग टाइप का रहता है, आप हमेशा मोटिवेटेड रहते हैं।
ताकि आपका परसेप्शन भी सुधर सके। दूसरा है individuals enter organisations with notions of what is right and wrong with which they interpret behaviours और आउटकम्स। जैसे कि आ, सही गलत के बीच में निर्णय लेना या आप कैसा बिहेव करते हैं तो उसका आउटकम क्या होगा, इसका निर्णय लेना एक संस्था में, ये सब आपकी Values के कारण डिसाइड होता है। Values generally influence attitude and behaviour. आपके एटीट्यूड यानी आपका रवैया और आपका बिहेवियर यानी आपका व्यवहार आपके Values से पता चलता है। आपके Values जैसे होंगे आपका व्यवहार उतना अच्छा होगा, जितने अच्छे Values होंगे उतने अच्छा एटीट्यूड होगा, उतना अच्छा बिहेवियर होगा। Next is types of values, मूल्यों के प्रकार। मूल्य दो प्रकार के होते हैं। There are two types of values broadly classified as terminal values and instrumental values. Terminal values यानी आवधिक मूल्य और इंस्ट्रूमेंटल Values यानी कि सहायक मूल्य या मददगार मूल्य। तो सबसे पहले हम टर्मिनल Values देखते हैं या आवधिक मूल्य। ये क्या होता है? जो भविष्य में मिलने वाली चीज़ें हैं उनके लिए आपका क्या रवैया। Desirable end states of existence, the goals that a person would like to achieve during his or her life time. माने ऐसे Values जो आप सोचते हैं कि भविष्य में मुझे ये चीज़ें मिलनी चाहिए, जैसे कि एक कंफर्टेबल लाइफ, एक एक्साइटिंग लाइफ, आप वर्ल्ड टूर में जाना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि मैं बहुत सुंदर बन जाऊँ या बहुत सुंदर जगह में रहने चले जाऊँ, या हैप्पीनेस, आपको सबसे ज़्यादा खुशी मिले, या नेशनल सिक्योरिटी, या मोक्ष की प्राप्ति हो, या आपको बहुत अच्छे ज्ञान की प्राप्ति हो। तो ऐसे सी सब चीज़ें जो टर्मिनल Values कहलाती हैं, जो भविष्य में मिलने वाली चीज़ें होती हैं, वो हैं टर्मिनल Values. और इंस्ट्रूमेंटल Values, टर्मिनल Values को प्राप्त करने के लिए जो हम बिहेवियर दिखाते हैं वो सब कहलाती हैं इंस्ट्रूमेंटल Values या सहायक मूल्य या मददगार मूल्य। मतलब वो टर्मिनल Values को प्राप्त करने के लिए जो मददगार मूल्य हैं उनको हम इंस्ट्रूमेंटल Values कहते हैं। मतलब अगर आपको ज्ञान की प्राप्ति चाहिए तो आपको यहाँ पे इंटेलेक्ट इंटेलिजेंस की ज़रूरत होगी। अगर आप कोई बहुत अच्छा आज़ादी चाहिए आपको, फ्रीडम चाहिए, तो आपको वैसे ही सोच रखनी पड़ेगी, उतना डेयरिंग होनी चाहिए आप में, उतनी ऑनेस्टी होनी चाहिए आप में। तो या फिर आपको बहुत लग्जूरियस लाइफ चाहिए तो आपके एम्बिशियस अच्छे होने चाहिए, तो आप मेहनती होने चाहिए। तो जो इंस्ट्रूमेंटल Values हैं, ये टर्मिनल Values को प्राप्त करने में सहायक होती हैं। यहाँ पे मैंने लिस्ट ऑफ टर्मिनल Values और इंस्ट्रूमेंटल Values लिखी हैं, आप उनको एक बार देख सकते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं Ethics पर। Ethics यानी नैतिकता, जहाँ मूल्य हमको सही आ, क्या है और गलत क्या है बताता है, वही मूल्य हमको बताता है कि what is right और wrong is what we mean by Ethics. मतलब Values determine what is right and what is wrong, and doing what is right and what is wrong is what mean mean by ethics. मतलब ये सही है और ये गलत है, ये आपको मूल्य बताता है, और इसमें से सही हमको करना है कि गलत हमको करना है, ये हमारी नैतिकता हमको बताती है। मतलब आ, जैसे आपके पास ऑप्शंस रहते हैं ना कि आप राइट भी जा सकते हैं और लेफ़्ट भी जा सकते हैं, आपके पास दो ऑप्शन है, that is उसको आप वैल्यू समझ लीजिए। लेकिन सही अगर आप लेफ़्ट टर्न लेंगे तो आप सही रास्ते पे जाते हैं और राइट टर्न लेंगे तो आप गलत रास्ते पे जाएंगे। इसका मतलब है कि decision is ethics and options are values. अब Ethics formation, नैतिकता का निर्माण कैसे होता है, इसमें पहला है family influence. The formation of ethics begins when the individual is a child. बहुत छोटी उम्र से, बहुत बचपन से आपके नैतिकता का निर्माण हो जाता है। जैसे आपके फैमिली का एनवायरनमेंट होता है, उसका इन्फ्लुएंस सबसे ज़्यादा होता है। जो भी अच्छी बुरी सही गलत चीज़ें आपकी फैमिली में दिखाई देती हैं, उन दिन को आप रोज़ देखते हैं और समझते हैं, उनसे आपके नैतिकता का निर्माण होता है। नेक्स्ट is peer influence, यानी आपके जो सहकर्मी हैं या सहपाठी हैं, उनका आपके ऊपर कैसा प्रभाव रहता है। तो as as the child develops contacts outside the home through home, school, play and work, peers exert, exert considerable influence on the individual's ethical beliefs. आपने अपने घर में बहुत अच्छी अच्छी Values और Ethics हैं, लेकिन <clears throat> जब आप अपने दोस्तों के साथ जाते हैं।
चाहे वो स्कूल में हो, चाहे खेल के मैदान में हो, चाहे ऑफिस में हो, तो उनके साथ रह के जो आपको देखने को मिलता है, उनके बिहेवियर, उनको देखकर आप कुछ कुछ चीज़ें सीखते हैं, कुछ चीज़ें नई चीज़ सीखते हैं देखकर, तो वो आपके मूल्यों के नैतिकता के निर्माण में प्रभाव डालते हैं। नेक्स्ट इज़ एक्सपीरियंस. आपका जैसा अनुभव रहा होगा आपके जीवन में, आप उसके आधार पर भी अपनी नैतिकता का निर्माण करते हैं। अगर आपके एक्सपीरियंसेस सब अच्छे रहे होंगे तो आपके नैतिक मूल्य भी बहुत अच्छे होंगे, लेकिन अगर आपके एक्सपीरियंसेस थोड़े से ख़राब हैं किसी सिचुएशन पे, तो आप अकॉर्डिंगली आपके Ethics वैसा फॉर्म होते हैं। Next is values and morals. One's ethical standard are also greatly influenced by values and morals. मतलब मूल्य और नैतिक, नैतिक मूल्य जिसको हम कहते हैं। अगर आप जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है कि पैसे को, अगर आप पैसे को ज़्यादा वैल्यू करते हैं या मटीरियलिस्टिक चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू देते हैं, तो आपके Ethics भी वैसे ही हो जाएंगे कि आप के बिहेवियर में वो चीज़ दिखने लगती है कि आपको पैसा और मटीरियलिस्टिक चीज़ें बाकी सारे Values और गुणों के अपेक्षा ज़्यादा पसंद आते हैं और उनके लिए आप अपने Values और Ethics को सरेंडर कर देते हैं। अगर आपको अच्छे मनी और मटीरियलिस्टिक चीज़ों का ऑफ़र मिलता है तो आप अपने Values और Ethics के साथ सैक्रिफाइस कर लेते हैं। Then situation, people often change their ethics in response to unknown situational factors. जैसे कि सिचुएशन यानी कि स्थिति, किसी स्थिति पर वैसे तो कोई व्यक्ति है जो बहुत अच्छे से आपके साथ रहता है, बहुत अच्छे मूल्य हैं उसके, बहुत अच्छे Ethics हैं उसके, लेकिन कभी ऐसा होता है कि सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि उसको अपने Ethics के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, अपने मान लीजिए अपने जॉब को बचाने के लिए, या कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ उसको समझ लीजिए झूठ बोलना पड़ता है, मतलब कि उसने कॉम्प्रोमाइज़ किया अपने उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग, उसने वहाँ पे झूठ बोला जो कि गलत था। मतलब Ethics formation में सिचुएशन भी कभी-कभी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
Then religion, सबके रिलीजन में अच्छी अच्छी बातें बोली गई हैं, तो अपने रिलीजन को फॉलो करते हुए भी लोग अपने Ethics, अपने नैतिक मूल्यों का विकास करते हैं। Then legal system, laws are rules of conduct approved by legislatures that guide human behaviour in any society. हमारे समाज में कुछ नियम और कानून बनाए गए हैं, जैसे कि लेफ़्ट में चलना है, रेड सिग्नल पे रुकना है, है ना, ये सारे नियम कानून हैं। अगर हम इनको फॉलो नहीं करते हैं तो हम कानून के नज़रिए नज़रिए से अगर हम देखें तो हम अनएथिकल कहलाते हैं। जैसे कि अपने सराउंडिंग को क्लीन करना, डस्टबिन का यूज़ करना, ऐसे सब हमने नियम बनाए हैं, है ना। लेकिन अगर हम इन कानून को फॉलो नहीं करते हैं तो हम कानून की नज़र में हम law by law we are unethical, हम अनैतिक ता की तरफ जाते हैं। तो हम नियम कानून भी जो हैं वो भी हमें एथिकल या अनएथिकल बनाने में मदद करते हैं। तो क्या-क्या स्रोत थे नैतिकता के? पहला है फेलो वर्कर्स, यानी कि आपके सहपाठी, कलीग्स, फैमिली, परिवार, फ्रेंड्स आपके दोस्त, लॉ यानी कानून, रिलीजियस बिलीफ्स, धर्म, रीजन्स माने आप किस जगह से बिलोंग करते हैं वहाँ के जो नियम होंगे वो भी आपके मूल्यों को निर्धारित करने में आपकी मदद करेंगे। फिर आपका कल्चर यानी आपकी संस्कृति, फिर आपका प्रोफेशन मतलब आप किस व्यवसाय से जुड़े हुए हैं, एम्प्लॉयर आप किस जगह के एम्प्लॉई हैं, आप कहाँ काम करते हैं, है ना, कर्मचारी कहाँ के हैं, वहाँ के जो Values और Ethics या लॉज कानून होंगे, डिसिप्लिन होगा, अकॉर्डिंगली आपका Ethics वैसा फॉर्म होता है। फिर सोसाइटी, जहाँ जिस समाज में आप रहते हैं वहाँ के जो Ethics हैं वो ऑटोमेटिकली आपके पर्सनालिटी पर इफ़ेक्ट डालते हैं। Ethics, कुछ Ethics को कुछ फिलोसोफर्स ने चार कैटेगरी या चार एरियाज़ में डिवाइड किया है। जैसे कि पहला है डिस्क्रिप्टिव Ethics, जिसको कि हम वर्णनात्मक नैतिकता कहते हैं। दूसरा है मेटा Ethics, जिसे कि हम हिंदी इंग्लिश दोनों इसका मेटा Ethics ही है, या फिर है नॉर्मेटिव Ethics, जिसे हम प्रमाणिक नैतिकता कहते हैं। और चौथा है अप्लाइड Ethics, जिसे हम लागू नैतिकता कहते हैं। जो डिस्क्रिप्टिव Ethics है Is closely related to anthropology, sociology and psychology and leans heavily on them. It consists of studying and describing the morality of a people, culture or society. It compares and contrasts different moral system, codes, practices, beliefs, principles and values. ये जो डिस्क्रिप्टिव Ethics है, जिसको कि हम हिंदी में वर्णात्मक, वर्णात्मक नैतिकता कहते हैं, इसको हम कंपैरेटिव Ethics या तुलनात्मक नैतिकता भी कहते हैं। और ये it, it is a study of people's belief about morality. What do people think is right. जो अगर कोई इंसान कोई काम कर रहा है, अगर वो उसको सही समझता है तो वो उसको करता ही जाएगा। Study of people's belief about morality. हर कोई अपना, सबका अपना अपना परसेप्शन है, अपना अपना बिलीफ है। अगर कोई सोचता है कि मैं अच्छा, ये मेरे, ये मैं सही कर रहा हूँ, तो वो उस चीज़ को करता ही जाएगा। तो that is known as descriptive ethics या कंपैरेटिव Ethics. मतलब दूसरे की तुलना में मुझे ये काम सही लग रहा है तो मैं उसको करते ही जा रहा हूँ, तो that is known as descriptive या वर्णात्मक नैतिकता। What do people think is right. Next is meta ethics, जिसे how study of what ethical terms and theories actually refer to. Study of what ethical terms and theories actually refer to. मतलब it investigates where our ethical principle come from and what they mean, that attempts to discover the origin or cause of right and wrong. मतलब ये चीज़ सही है कि गलत है, इसके हम रूट कॉज में जाते हैं और फिर डिसाइड करते हैं कि वो चीज़ सही है कि गलत है। मतलब पूरा इन्वेस्टिगेटिव नेचर हो जाता है। फिर आता है नॉर्मेटिव Ethics, जिसको कि हम हिंदी में बोल रहे थे प्रमाणिक नैतिकता। ये how should people act, इसका पीछे जो बेसिक, इसके पीछे जो एक्सप्लेनेशन है is how should people act, मतलब कैसे उनको बिहेव करना है। The practical means of determining a moral course of action. कुछ एक ही सिचुएशन पे अलग-अलग लोगों का अलग-अलग बिहेवियर देखने को मिलता है। तो जो प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली आपको जो चीज़ दिख रहा है, व्यवहारिक रूप से जो चीज़ें दिख रही हैं, वो कहलाती हैं normative ethics. Then comes applied ethics, जिसको कि हम लागू नैतिकता कहते हैं।
It is how do we take word knowledge and put into practice. मतलब जो भी चीज़ें हमने सीखी हैं, सुनी हैं दूसरों से, किसी भी टाइप का ज्ञान जो हमने अर्जित किया है, उसको हम आ, कैसे अप्लाई करते हैं एक सिचुएशन पे, that is known as applied ethics. जैसे कि how moral outcomes can be achieved in specific situations and applied ethics involve examining specific controversial ethics such as abortion, animal rights, etc. मतलब आप किसी सिचुएशन पर आप अपनी प्रतिक्रिया कैसे लागू करते हैं, अपने Values, अपने Ethics को एक पर्टिकुलर सिचुएशन पे आप उस मॉरल नॉलेज को कैसे अप्लाई करते हैं, that is known as applied ethics. Lastly अब हम आते हैं कैरेक्टर, चरित्र पे। Character is the disposition of a person made up of beliefs, values, skills and traits. चरित्र शिक-, चरित्र शिक्षा, चरित्र क्या है? Disposition of a person made up of beliefs, values, skills and traits. आप कैसा सोचते हैं, आप में कैसे मूल्य हैं, आप में कैसे कौशल हैं, आप में कैसे कैरेक्टर्स हैं। ट्रेट्स मतलब कैरेक्टर्स, गुण कौन कौन से हैं, उसके आधार पे आपके चरित्र का निर्माण होता है। मैंने शुरू में बताया था आपके जो मूल्य हैं और आपकी जो नैतिकता है, ये दोनों का समागम होकर आपके चरित्र का निर्माण होता है। जितने अच्छे मॉरल्स होंगे, जितने अच्छे Ethics आप में होंगे, Values आप में होंगे, उतना अच्छा आपका कैरेक्टर माना जाता है। Character is the learned behaviour. Character कैसे बनता है, चरित्र कैसे, आप रोज़ क्या-क्या सीखते हैं, आपके बिहेवियर में आप क्या-क्या रोज़ सुधार करते हैं, अकॉर्डिंगली आपका कैरेक्टर डेवलप होते जाता है। True character is revealed in times of crisis in each of us. Crisis या प्रॉब्लम की सिचुएशन पर हम कैसे बिहेव करते हैं, कैसे प्रतिक्रिया देते हैं, उससे हमारे चरित्र के बारे में पता लगता है। कोई प्रॉब्लम, प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन आती है तो एक व्यक्ति होगा जो बहुत ज़्यादा पैनिक करेगा, एनजाइटी दिखाएगा, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो जाएगा, हाइपर हो जाएगा, और वहीं एक दूसरा व्यक्ति है जो बहुत आराम से कलेक्टेड अपना शांतिपूर्वक ढंग से उस चीज़ को सॉर्ट आउट करता है, सबको सुनता है, समझता है सारे factors को और उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करता है। तो एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन पे आपका एटीट्यूड कैसा रहता है, आपका बिहेवियर कैसा रहता है, उससे पता चलता है कि आपका चरित्र कैसा है, आपका कैरेक्टर कैसा है। डॉक्टर थॉमस लिकोना ने कैरेक्टर के डेफिनेशन देते हुए कहा कि character education is the deliberate effort to help people understand, care about and act upon core ethical values. चरित्र शिक्षा लोगों को समझने, देखभाल करने और कोर नैतिक मूल्यों पर कार्य करने में मदद करने के लिए अथक प्रयास है। चरित्र शिक्षा लोगों को समझने, देखभाल करने और कोर नैतिक मूल्यों पर कार्य करने में मदद करने के लिए अथक प्रयास है। मतलब how do you understand something, a situation, how do you act, how do you take things, that effort of yours is known as the character of a person और that is the character education. <coughs> Thomas Lickona ने कहा कि educating the head, heart and hand, doctor Kevin Ryan and Thomas Lickona, उन्होंने कहा कि educating the head, heart and hand is character education. मतलब कि आप अपने मस्तिष्क, हृदय और हाथ के लिए जैसे शिक्षा देते हैं वो आपका कैरेक्टर फॉर्म करता है। हेड से to know the good, heart से to care about the good and hand to do the good. मतलब मस्तिष्क का उपयोग करके आप अच्छे के बारे में जानकारी या ज्ञान प्राप्त करते हैं। हृदय से आप किसी अच्छे के का केयर करते हैं या उसकी देखभाल करते हैं, उसकी वैल्यू करते हैं, और हैंड्स, हाथों से आप अच्छा काम करते हैं। तो जब आप सोचेंगे अच्छा, समझेंगे अच्छा और करेंगे अच्छा, तो ऑटोमेटिकली आप एक अच्छे मनुष्य में परिवर्तित हो जाएँगे जिसका चरित्र बहुत अच्छा माना जाएगा। और यहीं से थ्री एच फार्मूला भी हमारा आ जाता है, जो कि हमने महात्मा गांधी के नई तालीम शिक्षा में समझा था।
Next is effective character education programs shared many implementation strategies. अब चरित्र निर्माण के लिए हम कैसे स्ट्रैटेजीज अपना सकते हैं? पहला, social skills and awareness, personal improvement, problem solving, decision making, professional development, interactive teaching learning strategies, discussions, चर्चा, रोल प्ले, कोऑपरेटिव लर्निंग यानी कि सहयोगात्मक अधिगम, direct teaching, family community participation, परिवार की सहभागिता, पेरेंट ट्रेनिंग यानी माता पिता की ट्रेनिंग कि वो कैसे, किस सिचुएशन पे अपने बच्चों को कैसे उनकी अपब्रिंगिंग करें। देन एक्टिव फैमिली इन्वॉल्वमेंट, उनकी सहभागिता, फिर modelling, mentoring, adult role models, role model in literature माने अच्छे अच्छे रोल मॉडल्स के बारे में आप पढ़ें, अपने जो आपके घर के बुज़ुर्ग हैं उनको उनको फॉलो करें, उनके कैरेक्टर्स को फॉलो करें। इसके अलावा आपका क्लासरूम बिहेवियर मैनेजमेंट, रिवॉर्ड और रिकॉग्निशन पनिश सिस्टम्स, मतलब आप किसी अच्छे बिहेवियर के लिए रिकॉर्ड रिवॉर्ड दे सकते हैं और या फिर उसको अप्रिशिएट कर सकते हैं। फिर developmental discipline, positive classroom management, monitoring system, school wide strategies, leadership, school wide programs, community service, service learning, ये सारी चीज़ों के द्वारा आप अपने चरित्र का निर्माण करने के लिए इन स्ट्रैटेजीज़ को अपना सकते हैं। इसके अलावा स्कूल क्या क्या कर सकता है? एक तो अच्छी फैकल्टी, डेडिकेटेड फैकल्टी अगर है आपके इंस्टीट्यूशन में तो उनको देखकर भी बच्चे बहुत अच्छा सीखते हैं। अगर आपके इंस्टीट्यूशन में काउंसलिंग सेशंस रखे जाते हैं जहाँ पे आप अपने छात्रों से बातचीत करके उनकी समस्या का समाधान करते हैं, उनकी बातों को सुनते हैं, समझते हैं, तो भी एक अच्छे चरित्र का निर्माण होने में ये सहायक होते हैं। फिर बहुत सारे ग्रुप एक्टिविटीज़ करवाने से टीम स्पिरिट डेवलप होती है, कोऑपरेटिव लर्निंग आप सीखते हैं। डिसिप्लिन, अगर आप अपनी संस्था में डिसिप्लिन, अनुशासन को महत्व देते हैं तो भी चरित्र निर्माण में वो सहायक होता है। फिर कलेक्टिव आइडेंटिटीज़, मतलब आप सामूहिक रूप से कुछ कार्य करना या कुछ सिखाना। Then अच्छे होमवर्क जो असाइनमेंट्स हैं उसको देते समय भी अगर हम इन चीज़ों का ध्यान रखें कि जिससे वो कार्य करने के बाद चरित्र निर्माण में कुछ उन, उस चीज़ का योगदान हो तो बहुत अच्छा है। फिर मॉरल वैल्यूज़ की क्लासेस, नैतिक मूल्यों की क्लासेस या पीरियड्स रखे जा सकते हैं, जैसे कि स्कूल में मॉरल साइंस की क्लासेस होती हैं। और फिर टीचर्स और जो फ्रेंड्स हैं उनका कांस्टेंट सपोर्ट अगर रहता है तो कैरेक्टर फॉर्मेशन में मदद मिलती है। अब इन इस टॉपिक पर कुछ क्वेश्चंस हम फ्रेम कर सकते हैं, जैसे explain values, its types and importance, what are types of ethics and explain its formation, describe character building strategies adapted in institutions. पहला, मूल्य क्या है, वो मूल्य के प्रकार व महत्व को समझाइए। नैतिकता के प्रकार व निर्माण को समझाइए। और तीसरा है, संस्था में अपनाए जाने वाले चरित्र निर्माण प्रविधियों को समझाइए। That's all, thank you.